नमस्ते फ्रेंड्स, आज मैं बताने वाली हूँ या फिर बनाने वाली हूँ आयरन से भरपूर पालक की लहसुनियां आलू पालक की सब्ज़ी मैं बताने वाली हूँ। ये बिल्कुल ढाबे स्टाइल बन के रेडी होंगी फ्रेंड्स। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट है इसका, बहुत ही अच्छी लगेगी। और जिन बच्चों को पालक बिल्कुल पसंद नहीं है, वो बच्चे अगर इस बार इस पालक को एक बार खा लेंगे तो पालक के वो फ़ैन हो जाएंगे फ्रेंड्स। इतनी अच्छी और बढ़िया बन के रेडी होती है। आप भी ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। एकदम नया टेस्ट है, बहुत ही अच्छी लगती है फ्रेंड्स, आप ज़रूर बनाइएगा। देखिए मैंने क्या किया है, पहले यहाँ पे मैंने एक जूड़ी या फिर जो एक बंच होता है पालक का, वो पूरा एक ले लिया है फ्रेंड्स। इसे मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है, इसके डंठल मैंने निकाल दिए हैं और उसे मैंने धो के रख दिया है। अब देखिए यहाँ पे दो मैंने आलू ले लिए हैं, इसे चौकोर टुकड़ों में इस तरीके से मैंने काट के पानी में रख दिया है ताकि वो काले ना हो जाए। अब देखिए फ्रेंड्स, मसालों की बात की जाए तो मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च ली है, आधा चम्मच मैंने अदरक का पेस्ट लिया है, दो सूखी मिर्च ली है और एक चम्मच मैंने जीरा पाउडर जीरा ले लिया है साबुत। अब यहाँ पे मैंने एक प्याज ले लिया है, इसे इस तरीके से बारीक टुकड़ों में मैंने काट लिया है। इसके बाद में देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे टमाटर ले लिया है, एक टमाटर है ये, इसे भी टुकड़ों में काट लिया। लहसुन ले लिया है और देखिए मिर्च मैंने ली है फ्रेंड्स, ये दो से तीन मिर्च है, मैंने बारीक इसे टुकड़ों में काट ली है। बाकी के मसाले मैं आपको बताते जाती हूँ क्या जो लगेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा बड़ा सा बर्तन ले लिया है, उसमें मैं पानी डाल दूँगी और गैस की फ्लेम हाई है, इसे मैंने ढक दिया है ताकि हमारा पानी गर्म हो जाए। पानी देखिए गर्म हो चुका है, इसे कुछ उबाल अभी तक नहीं आया है, पर गर्म हो चुका है, उबाल के उबाल आ ही जाएगा थोड़ी देर में। अब इस स्टेज पे फ्रेंड्स हमें पालक डाल देना है। हमें पालक जो होता है ज़्यादा उबाल उबाल के इसे एकदम ऐसे गला नहीं देना है, इसे बस ऐसे गर्म पानी में हमें डालना है और पाँच मिनट ढक कर इसे होने देना है। ज़्यादा हमें गलाना नहीं है फ्रेंड्स। हम ज़्यादा अगर गला देंगे पालक या फिर ज़्यादा उबाल लेंगे ना, तो जो हमारी सब्ज़ी है, सब्ज़ी का कलर एकदम ब्लैकिश आएगा। जो ग्रीन कलर हमें चाहिए रहता पालक की सब्ज़ी का, वो बिल्कुल नहीं आएगा। देखिए ढक्कन ढक कर मैंने पाँच मिनट रखा है और गैस मैंने बंद कर दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पालक हमारा हो चुका है, आधा कच्चा ही है ये, कोई हमें कुछ ऐसा ज़्यादा गलाना नहीं है। देखो अब इसे फ्रेंड्स मैं पानी अलग और पालक अलग कर दूंगी इस तरीके से। देखिए इस तरीके से इस चलनी की मदद से मैं इसे झाड़ी की मदद से मैं कर दूंगी। इसे अभी हम ठंडा होने के लिए रखेंगे फ्रेंड्स। ये बहुत गर्म है, अभी हम डायरेक्ट अभी इसे पीस नहीं सकते। देखिए इस तरीके से बर्तन लिया है, इसके ऊपर मैंने चलनी ली है ताकि सारा पानी निकल जाए और पीसने के टाइम हमें जो थिक ग्रेवी चाहिए ना, जो जैसी चाहिए हमें वैसी मिलेगी। देखिए इसे अभी मैं ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी, तब तक हम दूसरी तैयारी करते हैं। देखिए एक पैन मैंने गैस पे ले लिया है, उसके अंदर मैं तीन चम्मच तेल डाल दूँगी।
तेल डालने के बाद इसे देखिए ये गर्म हो चुका है। अब जो हमने आलू चौकोर टुकड़ों में काट लिए थे, बस हम वो इसके अंदर डाल देंगे और इस आलूओं को शैलो फ्राई हम करते रहेंगे। इसे अच्छी तरीके से हम पैन में फैला लेंगे और इसे शैलो फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। गैस की फ्लेम मीडियम है फ्रेंड्स, ये होते रहेंगे। इसके बाद में हम देखिए पालक जो हमारे हैं लगभग ठंडे हो चुके हैं। अब इसे हम मिक्सर के पॉट में डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे। पानी जो है सारा निकल चुका है। अगर हम पानी के साथ अगर पीसेंगे तो बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा, हमें ऐसा नहीं चाहिए। हम हमें ढाबा स्टाइल लहसुनिया आलू पालक बना रहे हैं तो उसमें ज़्यादा पतला नहीं चलेगा पालक। देखिए इसे हम अभी पीस लेंगे। इस तरीके से हमें पीस लेना है, ज़्यादा भी बारीक नहीं हम पीसेंगे। देखिए इस तरीके से ये अच्छा लगता है। देखिए इस तरीके से हम इसे पीस लेंगे। बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, देखिए कितना अच्छा ग्रीन कलर है। अब जो हमारे आलू है उसे हम पलटा देंगे फ्रेंड्स। ये नीचे से अच्छी तरीके से हो चुके हैं। अब इसे पलटा के आजू बाजू से सब तरह तरह से इसे होने देंगे। देखिए बहुत ही अच्छे लगते हैं ये, इसे हो जाने देंगे हम। पालक में बहुत ज़्यादा मात्रा में आयरन होता है फ्रेंड्स। ठंड के मौसम में ताज़ा ताज़ा पालक अभी खूब आती है। हमें ये पालक की सब्ज़ी ज़रूर बनानी चाहिए। हम स, हम इसे ज़रूर बनाएंगे, बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स ये। देखिए जो आलू है हमारे हो चुके हैं। इसे अभी मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी, बाजू में रख दूँगी। इसके बाद में जो ये जो बचा हुआ तेल है फ्रेंड्स, इसी में हम अगली सब्ज़ी बनाएंगे। देखिए तेल गरम ही है, इसके अंदर मैंने ज़ीरा डाल दिया है। ज़ीरा अच्छे तरीके से फूल चुका है, देख सकते हो आप। अब फ्रेंड्स मैं देखिए मैंने इतना लहसुन डाल दिया है। लहसुन हम बाद में भी खूब डालने वाले हैं। देखिए इतना डाला मैंने, आधा चम्मच के करीब है। पेस्ट है फ्रेंड्स ये, और इसे अच्छी तरीके से हम तेल में गोल्डन लाल कलर लाल कलर का होने देंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स मैंने हरी मिर्च डाल दी है। ये बारीक टुकड़ों में काट ली है ताकि हर बाइट के साथ हमें हरी मिर्च का स्वाद आए। बहुत ही अच्छी लगती है इसके अंदर ये भी। हरी मिर्च भी हो चुकी है। अब देखिए फ्रेंड्स मैंने एक अनियन आ, एक प्याज डाल दिया है। इसे भी मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया था। इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक चलाएंगे। स्टेप बाय स्टेप एक एक मसाले भुन जाने चाहिए, एक एक सब्जियां भुन जानी चाहिए, उसके बाद में ही उसका टेस्ट आता है। देखिए अब मैंने इसके अंदर टमाटर डाल दिया है।
टमाटर भी हम इसी तरीके से अच्छी तरीके से गलने देंगे, तब तक हमें दूसरे मसाले ऐड नहीं करेंगे, इसे अच्छी तरीके से हम गलने देंगे। टमाटर को थोड़ा समय लग जाएगा, तो हम इसके लिए इसे दो दो सेकंड के लिए इसे हम ढक्कन ढक कर रख देंगे। दो सेकंड में ये ढक्कन ढाके तो जल्दी से हो जाएगी। देखिए इस तरीके से अब दो सेकंड हो चुके हैं और हमारे टमाटर गल चुके हैं। देखिए इस तरीके से गल जाएंगे ये। इसके बाद हम बाकी के मसाले इसमें ऐड करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए अदरक का पेस्ट है, आधा चम्मच भर के मैंने वो लिया है। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर। एक सेकंड के लिए इसे हम चला लेंगे ताकि वो मिक्स हो जाए अच्छी तरीके से। अब इसके बाद में फ्रेंड्स देखिए, इसके बाद में मैंने हल्दी पाउडर हल्दी पाउडर ले लिया है। ये छोटा ही चम्मच है हल्दी पाउडर का, ज़्यादा बड़ा नहीं है। और ये डेढ़ चम्मच मेरी कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे बहुत अच्छा कलर आता है। और ये आधा चम्मच भर के मैंने नमक ले लिया है। नमक आप स्वाद अनुसार भी यूज़ कर सकते हो। पालक थोड़ी खारी होती है फ्रेंड्स, तो नमक का ज़रा सोच के ही डालना, नमक हमें सोच कर ही डालना पड़ता है। देखिए इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम। ये मिक्स हो चुका है। ये बहुत ही अच्छा लगता है पालक की सब्ज़ी में फ्रेंड्स। अब जो हमारा पालक का पेस्ट है वो हम इसमें डाल देंगे। पालक आधा कच्चा उबाल के लेने से इस तरीके से ग्रीन कलर सब्ज़ी का रहता है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा लगता है। आप बनाओगे तो आप खुद देखोगे कि ये ढाबे से भी बेटर और बहुत ही अच्छी टेस्ट में, टेस्ट से भरपूर ही सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगी। देखिए इसे अच्छे तरीके से हम चला लेंगे। आप देख सकते हो ये अभी कितनी अच्छी बढ़िया लग रही है। अब इसके अंदर जो मिक्सर का पॉट था उसमें थोड़ा सा पालक रह गया था, उसमें पानी ऐड करके मैंने इसमें डाल दिया है। ज़्यादा पतली हमें नहीं करनी है। देखिए इस तरीके से हम इसे अच्छे तरीके से चला लेंगे। एक दो मिनट फ्रेंड्स इसे हम ढक्कन ढक कर रख देंगे ताकि कैसा है ये अच्छे तरीके से वाफ जाए। दो मिनट बस। देखिए आप देख सकते हो कितना बढ़िया दिख रही है।
अब फ्रेंड्स आगे मैं इसके अंदर देखिए आधा छोटा सा, आधे से भी छोटा है नींबू मैंने इसमें डाला है। देखिए इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसके अंदर, बहुत अच्छी लगती है ये नींबू डालने से पालक। अब इसके अंदर जो आलू है हमारे, हमने जो शैलो फ्राई कर लिए थे वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी। ज़्यादा इसे गलाइएगा मत आलू को जब हम शैलो फ्राई करेंगे, थोड़े साबुत ये दिखने चाहिए और लगने चाहिए ताकि हर बाइट में आ सके, बहुत ही अच्छे लगते हैं फिर ये। अब इसे अच्छे तरीके से मैं मिला लूँगी फ्रेंड्स। और इसे भी मैं एक दो सेकंड के लिए, दो मिनट के लिए नहीं, दो सेकंड के लिए मैं इसे ढककर सब मिक्सअप होने दूँगी ताकि जो आलू है उसके अंदर सारा पालक का जो टेस्ट है वो उतर जाए और हमारी जो सब्ज़ी है एकदम बढ़िया बन के रेडी हो जाए। देखिए हमारी सब्ज़ी बन चुकी है और कितनी अच्छी दिख रही है, ना ही ये ऐसी ब्लैकिश बनी है। इसका कलर देखिए आप कितना अच्छा सब बन चुका है। ऐसी ही सब्ज़ी रहती है ढाबे में, बहुत ही अच्छी लगती है कि घर पे और अच्छे से बन के रेडी होती है फ्रेंड्स, जब हमें पता होता है हमने क्या क्या डाल के कैसे बनाया है। आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए मैंने इसे एक बाउल में निकाल ले लिया है, निकाल लिया है। अब इसके बाद में देखिए फ्रेंड इसके ऊपर मैं तड़का लगाऊंगी। तड़के के लिए मैंने डेढ़ चम्मच तेल ले लिया है और उसके अंदर बहुत सारा जो मैंने लहसुन काटा था देखिए वो मैंने इसमें काट लिया है। कम से कम दो चम्मच के करीब था ये लहसुन, बारीक टुकड़ों में इसे काट लिया है मैंने। अब ये तिल डाला है फ्रेंड्स, सफ़ेद तिल जो होता है वो डाला है मैंने। इसका अच्छा टेस्ट आता है, तड़का होता है ये, बहुत ही अच्छा लगता है। और दो लाल मिर्च डाल दी है और ये तड़का हम सब्ज़ी पे डाल देंगे। मिर्च हो जाने के गैस बंद कर दी मैंने, मिर्च हो चुकी है। देखिए मैंने डाल दिया है, आप देख सकते हो कितनी बढ़िया भाजी बन के रेडी हो चुकी है हमारी। लहसुनी आलू पालक एकदम रेडी है फ्रेंड्स खाने के लिए। इसे पराठे पूरी के साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएंगे फ्रेंड्स। और आपको अगर मेरी रेसिपी ये पसंद आती है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। Thank you.